नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand विधानसभा का अनुपूरक बजट आज। Jharkhand विधानसभा का मानसून सत्र 26 जुलाई से शुरू है। 2 अगस्त तक चलने वाले सत्र में सोमवार को हेमंत सरकार चालू वित्त वर्ष का पहला अनुपूरक बजट पेश करेंगे। विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने सभी दलों के सदस्यों से सकारात्मक सहयोग की अपेक्षा की है। हालांकि पांचवी विधानसभा का आखिरी सत्र मानते हुए विपक्ष सदन के अंदर सत्ता पक्ष को घेरने की पूरी कोशिश करेगा। वहीं सत्ता पक्ष जवाब देने के लिए कमर कस चुका है। सोमवार को प्रश्नकाल के दौरान मंत्रिमंडल निगरानी, मंत्रिमंडल निर्वाचन, कार्मिक विभाग, गृह करा, वित्त विभाग, योजना एवं विकास विभाग और वाणिज्य कर से जुड़े सवाल निर्धारित हैं। बता दें, शून्यकाल और ध्यानाकर्षण के बाद वित्त मंत्री अनुपूरक बजट पेश करेंगे। Jharkhand में डेंगू और चिकुनगुनिया पर अलर्ट। Jharkhand में मानसूनी बारिश के बाद डेंगू, चिकुनगुनिया और जापानी एनसेफेलाइटिस समेत अन्य बीमारियों के मरीज बढ़ने लगे हैं। इसे देखते हुए स्वास्थ्य विभाग ने इनके बचाव के लिए एडवाइजरी जारी की है। इतना ही नहीं, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Jharkhand के अभियान निदेशक आलोक त्रिवेदी ने सभी सिविल सर्जन और जिला सर्विस लाइन्स पदाधिकारियों को अलर्ट करते हुए इन बीमारियों की सतत निगरानी करते हुए इससे बचाव और उपचार सुनिश्चित कराने को लेकर विस्तृत दिशा निर्देश दिए हैं। राज्य में डेंगू, चिकुनगुनिया, जापानी इंसेफेलाइटिस के अलावा diarrhoea, hepatitis A, hepatitis E, jaundice और टाइफाइड के मरीज तेजी से बढ़े हैं। इसको देखते हुए सतत निगरानी करने का निर्देश दिया गया है। अभियान निदेशक ने निर्देश दिया है कि जिला और प्रखंड स्तर पर डिजीज आउटब्रेक की स्थिति में डिस्ट्रिक्ट रैपिड रिस्पांस टीम गठित करे। यह टीम प्रभावित क्षेत्र का भ्रमण करे। Jharkhand में 30 जुलाई से अच्छी बारिश के आसार। Jharkhand में 30 जुलाई से 2 अगस्त तक रांची समेत राज्य के कई हिस्सों में अच्छी बारिश के आसार हैं। इससे किसानों में धान की खेती के लिए बिचड़े की रोपनी तेजी होने की उम्मीद जगी है। मौसम पूर्वानुमान के मुताबिक Jharkhand में 30 जुलाई से मानसून जोर पकड़ेगा और विभिन्न स्थानों पर बारिश होगी। पूर्वानुमान में 31 जुलाई को रांची समेत खूंटी, सिमडेगा, गुमला और लोहरदगा में भारी बारिश होने का येलो अलर्ट भी जारी किया गया है। वहीं 30 जुलाई और 1 अगस्त को भी कहीं-कहीं भारी बारिश की उम्मीद जताई गई है। बता दें, राज्य में रविवार को मानसून कमजोर रहा। रांची समेत राज्य के विभिन्न हिस्सों में हल्के बादल छाए रहे। राज्य में इस मानसून सीजन के दौरान तैंतालीस फीसदी कम बारिश हुई है। पूरे राज्य में 1 जून से अब तक सामान्य वर्षपात चार सौ अठहत्तर पॉइंट तीन मिलीमीटर के मुकाबले मात्र दो सौ तिहत्तर मिलीमीटर ही बारिश हुई है। किशोरी समृद्धि योजना से 8 लाख बेटियों तक पहुंची लाभ। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना समाज कल्याण विभाग की एक आदर्श योजना के रूप में देखी जा रही है। इससे 9 लाख किशोरियों को जोड़ने की योजना पर काम चल रहा है। फिलहाल लगभग 8 लाख छात्राओं को इसका लाभ मिल रहा है। सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना के तहत 5 बार में चालीस हजार तक का आर्थिक सहायता सरकार की ओर से दी जाती है।
यह सहायता वर्ग आठ से प्रारंभ होकर उनकी बारहवीं तक पहुंचने तक मिलती रहती है। हेमंत सरकार के महिला प्रोत्साहन और उनके शिक्षा में बेहतरी के प्रयास के रूप में इस योजना को देखा जा रहा है। हेमंत सरकार की सावित्री बाई फुले किशोरी समृद्धि योजना से अब तक लगभग आठ लाख किशोरियों को जोड़ा जा चुका है। देवघर में आज दो लाख कांवरिया करेंगे जलार्पण। राजकीय श्रावणी मेला 2024 की दूसरी सोमवारी आज है। श्रावणी मेले की दूसरी सोमवारी पर दो लाख से अधिक कांवरियों व श्रद्धालुओं की ओर से बाबा बैद्यनाथ जी पर जलार्पण की संभावना है। इसको लेकर प्रशासनिक स्तर पर तैयारियां पूरी कर लिए जाने का दावा अधिकारियों की ओर से की जा रही है। मेला ड्यूटी में लगाए गए दंडाधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों की संयुक्त ब्रीफिंग भी रविवार को ही उपायुक्त और पुलिस अधीक्षक की ओर से की जा चुकी है। सबों को मेला के दौरान मुस्तैद रहने के साथ कतार में बेहतर ढंग से बाबा मंदिर की ओर बढ़ाने का आदेश दिया गया। आने वाले श्रद्धालुओं को ससमय जलार्पण कराने के लिए कतार बढ़ाने को कहा गया। वहीं प्रशासनिक स्तर पर लिए गए निर्णय को लेकर श्रावणी मेले की दूसरी सोमवारी पर भी बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण के लिए शीघ्र दर्शन कूपन नहीं जारी किए जाएंगे। इधर मेले के सातवें दिन रविवार को एक पॉइंट पाँच लाख से अधिक कंवरियों व श्रद्धालुओं की ओर से बाबा बैद्यनाथ पर जलार्पण किया गया है। जेएसएससी से रिजल्ट की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने निकाला मार्च। जेएसएससी की औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का रिजल्ट जारी करने की मांग को लेकर अभ्यर्थियों ने रविवार की शाम कैंडल मार्च निकाला। अभ्यर्थियों ने धरना स्थल राजभवन से कैंडल मार्च शुरू किया, जो अल्बर्ट एका चौक होते हुए रांची यूनिवर्सिटी गेट तक पहुंचा। सरकार और जेएसएससी के खिलाफ नारेबाजी करते हुए अभ्यर्थियों ने झारखंड सरकार और जेएसएससी के अधिकारियों का पुतला जलाया। अभ्यर्थियों ने परीक्षा का रिजल्ट जल्द से जल्द जारी करने और नियुक्ति पत्र देने की मांग रखी है। अभ्यर्थियों ने बताया कि परीक्षा नवंबर माह में 27, 28 एवं 29 तारीख को ली गई थी, लेकिन नौ माह से अधिक समय बीत जाने के बाद भी आयोग द्वारा अभ्यर्थी उत्तर कुंजी एवं रिजल्ट जारी नहीं किया गया है। इससे सभी में रोष है। सारंडा जंगल से पाँच केजी का आईईडी बरामद। झारखंड में भाकपा माओवादी द्वारा शहीदी सप्ताह मनाया जा रहा है। पश्चिमी सिंहभूम जिले के सारंडा के जंगल से सुरक्षा बलों ने पाँच किलोग्राम का आईईडी बम बरामद किया है। पुलिस को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से इसे नक्सलियों ने लगाया था। बता दें, आईजी एवी होमकर ने कहा है कि झारखंड पुलिस शहीदी सप्ताह के तहत नक्सली बंद को विफल करने के लिए पूरी तरह मुस्तैद हैं। चाईबासा के टोटो थाना अंतर्गत तुम्बाहाटा क्षेत्र में सुरक्षा बलों नक्सलियों की साजिश नाकाम कर दी है। आईजी एवी होमकर ने कहा है कि झारखंड के पुलिस महानिदेशक एवं पुलिस महानिरीक्षक के नेतृत्व में संयुक्त सुरक्षा बलों द्वारा नक्सली संगठन भाकपा माओवादियों के खिलाफ चौतरफा कार्रवाई की जा रही है। संयुक्त सुरक्षा बलों के बढ़ते दबाव के कारण अब नक्सली संगठन कुछ भागों में सिमट कर रह गए हैं।
इकतीस जुलाई को कोल्हान बंद का आह्वान। सरायकेला खरसावां जिले के तितिरबिला गांव में रैती परिवार के साथ हुई मारपीट समेत अन्य पांच मुख्य मांगों को लेकर इकतीस जुलाई को आदिवासी छात्र एकता समेत एक दर्जन से अधिक सामाजिक व राजनीतिक संगठनों ने कोल्हान बंद का आह्वान किया है। आदिवासी छात्र एकता के मुख्य संरक्षक जोसाई मार्डी ने बताया है कि कोल्हान में आदिवासियों को उनके जमीन से बेदखल करने की साजिश अब नहीं चलेगी, इसका मुंहतोड़ जवाब दिया जाएगा। श्री मार्डी ने कहा है कि कोल्हान बंद की पूर्व संध्या पर 30 जुलाई को जमशेदपुर, घाटशिला, जादूगोड़ा, हाता, राजनगर, सरायकेला, चांडिल, चाईबासा, चक्रधरपुर समेत अन्य जगहों पर मशाल जुलूस निकाला जाएगा। कोल्हान बंद को सफल बनाने के लिए तितरबिला ग्राम सभा, मानकी मुंडा संघ, आदिवासी छात्र एकता, Jharkhand आंदोलनकारी मंच, आदिवासी हो समाज महासभा सरायकेला खरसावां, आदिवासी युवा महासभा और आदिवासी रघुनाथ सिंह भूमिज चुआर सेना, Jharkhand प्रदेश राष्ट्रीय महिला का समर्थन है। चाईबासा में नक्सलियों ने लगाए पोस्टर, तीन अगस्त तक शहीद सप्ताह मनाने का आह्वान। भाकपा माओवादी नक्सलियों ने शनिवार की रात मनोहरपुर के जराईकेला छोटा नागरा ओपी थाना क्षेत्र बैनर और पोस्टर लगाकर शहीदी सप्ताह मनाने का आह्वान किया है। इस घटना से लोगों में दहशत उत्पन्न है। बता दें कि भाकपा माओवादी नक्सलियों का 28 जुलाई से लेकर 3 अगस्त तक शहीदी सप्ताह शुरू हो गया है। जानकारी के अनुसार भाकपा माओवादी नक्सली ने शनिवार की रात मनोहरपुर के जराईकेला ओपी थाना क्षेत्र के पंचपहिया गांव के स्कूल से लेकर डुमलाई गांव और मनोहरपुर जराईकेला के विभिन्न जगहों पर भारी संख्या में बैनर पोस्टरबाजी की है। साथ ही नक्सली बुकलेट भी छोड़ा है। इसे नक्सलियों ने आदिवासी भाषाओं में पोस्ट लगाया है। पाकुड़ में महिला व छात्रों के बीच हिंसक झड़प पर राष्ट्रीय एससी एसटी आयोग ने लिया संज्ञान। पाकुड़ में पुलिस और छात्रों के बीच हिंसक झड़प को लेकर राष्ट्रीय एससी एसटी आयोग ने संज्ञान लिया है। इसे लेकर आयोग ने रविवार को Jharkhand के मुख्य सचिव, डीजीपी, पाकुड़ डीसी और एसपी को नोटिस भेजा है। भेजे नोटिस में कहा गया है कि समाचार पत्रों में प्रकाशित एक समाचार में लिखा गया है कि Jharkhand में पुलिस के साथ झड़प में ग्यारह आदिवासी छात्र घायल हैं। आयोग ने इसके तहत प्रदत्त शक्तियों के अनुसरण में मामले की जांच करने का निर्णय लिया है। भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए आपसे अनुरोध है कि उक्त आरोपों और मामलों पर की गई कार्रवाई के तथ्य और जानकारी इस नोटिस की प्राप्ति के तीन दिन के भीतर प्रस्तुत करें। ध्यान दें कि यदि आयोग को निर्धारित समय के भीतर आपसे उत्तर नहीं मिलता है तो आयोग भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़तीस ए के तहत प्रदत्त सिविल न्यायों की शक्तियों का प्रयोग कर सकता है और आपकी व्यक्तिगत उपस्थिति के लिए समन जारी कर सकता है।
रामगढ़ में कड़ी सुरक्षा के बीच चौकीदार बहाली की परीक्षा हुई संपन्न, रिजल्ट भी जारी। रामगढ़ जिले में कड़ी सुरक्षा व्यवस्था के बीच चौकीदारी बहाली के लिखित परीक्षा रविवार को संपन्न हो गया है। डीसी चंदन कुमार के निर्देश पर विभिन्न परीक्षा केंद्रों पर कदाचार मुक्त परीक्षा संपन्न हो, इसकी पूरी व्यवस्था की गई थी। डीसी चंदन कुमार के साथ एसपी मनोज कुमार ने विभिन्न परीक्षा केंद्रों का निरीक्षण किया और वहां चल रही परीक्षा का जायजा लिया। बता दें, रामगढ़ शहर के अलग अलग आठ केंद्रों पर चल रही लिखित परीक्षा को लेकर रविवार को सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए गए थे। जेबीकेएसएस पार्टी नहीं करेगी किसी भी दल से समझौता। लोकसभा चुनाव में आठ सीटों पर अपना प्रत्याशी उतारने और गिरिडीह लोकसभा सीट से करीब साढ़े तीन लाख वोट लाने वाले जयराम महतो विधानसभा चुनाव में खुद दो सीटों से लड़ेंगे। साथ ही उनका संगठन झारखंडी भाषा खतियान संघर्ष समिति सह Jharkhand क्रांतिकारी लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा विधानसभा चुनाव में किसी भी राजनीतिक पार्टी से तालमेल नहीं करेगा। जेबीकेएसएस उत्तरी छोटा नागपुर की सभी 25 समेत राज्य की करीब 50 से अधिक विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी खड़ा करेगी। जेबीकेएसएस का पहला प्रदेश केंद्रीय महासम्मेलन रविवार को न्यू टाउन हॉल में होगा। बता दें, इस सम्मेलन में जयराम महतो समेत पूरे राज्य भर से उनके करीब एक हज़ार से अधिक पार्टी के नेता जुटेंगे। धन्यवाद।